Done, okay. Hello student, स्वागत है आप सभी का Ashish singh lectures की लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। दोस्तों, इस लाइव स्ट्रीम में जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम लोग रासायनिक संयोजन के नियम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को आज पढ़ने वाले हैं। और हम लोग जो हैं जितने भी नियम आज पढ़ेंगे ना, मैंने ये देखा है, मैंने ये पाया है कि बहुत से बच्चों को इन नियमों में कन्फ्यूज़न रहता है। मतलब बड़े-बड़े बीएससी कर लेते हैं, एमएससी कर लेते हैं, बट फिर भी इनको कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर सवाल पूछें तो इस तरह के नियमों में फंस जाते हैं। और कुछ नियम तो ऐसे हैं, गुणित अनुपात का नियम हो गया, व्युत्क्रम अनुपात का नियम हो गया, अच्छे-अच्छे बच्चे भी उस चीज़ को भूल जाते हैं। तो मेरी कोशिश ये रहेगी कि आज की क्लास में, भले ही क्लास छोटी बड़ी मुझे नहीं पता कितनी लंबी होगी, परंतु जितना भी हो आप इन सभी नियमों पर कमांड कर सकें, इन सभी नियमों को अच्छे से समझ सकें। और इम्पॉर्टेंट ये है कि जब कोई आपसे सवाल पूछे तो आप इस नियम को दूसरों को समझा सकें। मतलब मेरा टारगेट ये है कि आप दूसरों को समझा सकें, ऐसी पढ़ाई होनी चाहिए इन नियमों की। बस हाँ, मैं आपको एक वार्निंग देना चाहूँगा। वार्निंग यही है कि इस चीज़ को ना बहुत स्मूथ तरीके से पढ़ने की कोशिश करना। अगर आपने इसके साथ थोड़ा सा टेंशन ले ली कि यार समझ में नहीं आ रहा, ऊपर से जा रहा है, या फिर फोकस को आपने हटा दिया, तो ये टॉपिक समझ में नहीं आते हैं। तो एक तो स्मूथ लेके चलना है, दूसरा आपको आज की क्लास में एकदम फोकस रखना है फुल अपना, ताकि समझ में आसानी से आए। और तीसरी चीज़ ये है कि आपको कॉपी और पेन लेकर के बैठना है, ताकि जब भी मैं कहूँ लिखो तो आपको लिखना है। और अगर कॉपी पेन नहीं यूज़ कर सकते हैं, आलस आ रहा है, कोई बात नहीं, कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है। पढ़ाई की जो भी बात मैं आपको लिखने के लिए बोलूँ, आपको वो चीज़ कमेंट सेक्शन में लिखनी है। चलिए शुरुआत करते हैं। A very good morning to all of you, सभी को नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, whichever you feel connected with, let's get started. हम शुरू करेंगे एक एक सेक्शन से, और मुझे लगता है कि आपको दिखाई नहीं देगा इधर वाला सेक्शन, थोड़ा सा ये मतलब छोटा है ऐसा लग रहा है मुझे, तो इसको थोड़ा जूम करते हैं। हम्म, अब शायद दिखाई दे जाए आपको ये, ठीक है, अब क्लियर है, बढ़िया। देखो, सबसे मोटी बात क्या है यहाँ पर, सबसे मोटी बात यह है कि हम एक एक करके सभी नियमों का अध्ययन करने वाले हैं। सबसे पहला नियम जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है द्रव्यमान संरक्षण का नियम, law of conservation of mass. बहुत सिंपल नियम है। देखो, ऑब्वियस सी बात है, जैसे मान लीजिए कभी आपने ये देखा कि Mg plus O two giving MgO, ये अभिक्रिया आपने पढ़ी होगी जीवन में कभी ना कभी। वैसे टेंथ क्लास में जब पढ़ाते हैं तो टेंथ क्लास के अंदर जब चैप्टर शुरू होता है तो सबसे पहले यही अभिक्रिया आती है, सबसे पहले यही अभिक्रिया आती है कि M G plus O two giving M G O. इस अभिक्रिया में आप देख पा रहे होंगे कि इधर Mg का एक परमाणु है, O के दो परमाणु हैं, इधर Mg का एक परमाणु है और O का एक ही परमाणु है। तो इसका मतलब इस अभिक्रिया में आप लोग ये समझ सकते हैं कि O का एक परमाणु गायब हो गया, ऐसा लग रहा है। परंतु हम अच्छी तरह से जानते हैं कि कोई भी अभिक्रिया हो, ना तो अपन किसी परमाणु को बना सकते हैं, ना किसी परमाणु को मिटा सकते हैं, ये बात तय है। तो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में ना तो नए परमाणु बनते हैं, ना पुराने परमाणु गायब होते हैं। हाँ, बस ये है कि परमाणुओं के आपस में संयोग करने की जो क्रम है वो बदल जाता है। यहाँ पे क्या था, आपका Mg अलग था और ऑक्सीजन ऑक्सीजन आपस में कनेक्टेड थे। इसमें क्या हुआ, Mg और O आपस में कनेक्ट हो गए, तो उससे एक नया यौगिक बन गया MgO। परंतु ये बात तय है कि LHS के अंदर किसी पर्टिकुलर तत्व के जितने परमाणु हैं, RHS के अंदर भी उस तत्व के उतने ही परमाणु होंगे। इसलिए हम लोग बोलते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया को बैलेंस किया जाए, और रासायनिक अभिक्रिया को जब हम बैलेंस कर देते हैं तो रासायनिक अभिक्रिया को बैलेंस करने के बाद आप जब चेक करते हो तो इधर भी Mg के दो परमाणु हैं, इधर भी Mg के दो परमाणु हैं, इधर भी ऑक्सीजन के दो परमाणु हैं और यहाँ भी ऑक्सीजन के दो परमाणु हैं। तो जब मोटी-मोटी बात की जाती है कि द्रव्यमान संरक्षण का नियम जो है वो नियम आधार है रासायनिक अभिक्रिया को संतुलित करने का। रासायनिक अभिक्रिया संतुलित इसलिए की जाती है ताकि द्रव्यमान संरक्षण का नियम कहीं भी फेल ना हो और वो हर जगह लग सके। अब इस नियम को पढ़ेंगे, पढ़ते ही आपको एक ही बार में समझ में आ जाएगा, ज़्यादा दिमाग यहाँ नहीं लगाना पड़ेगा। ये नियम लेवोसियर ने दिया था और इसका परीक्षण जो है वो लैंडोल्ट ने किया था। परीक्षण कैसे करेंगे, बहुत आसान है, मैं बताता हूँ आपको। कुछ नहीं किया, बहुत सिंपल तरीके से काम किया। जैसे मान लो ये एक हमने फ्लास्क ले लिया, इस फ्लास्क के अंदर हमने टेस्ट ट्यूब लटका दी और उस टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने एक अभिकारक को भर दिया, मान लो वो अभिकारक आपका ए है, और इस फ्लास्क के अंदर हमने क्या किया, दूसरा अभिकारक को भर दिया बी को, और उसके बाद हमने क्या किया, इन दोनों को लटका करके इस पूरे सेटअप का जो है वेट कर लिया कि भाई इस सेटअप का वेट कितना आता है। मान लो इस सेटअप का वेट आता है 120 ग्राम, ठीक है। फिर हमने क्या किया, फिर हमने इस टेस्ट ट्यूब को इस फ्लास्क के अंदर खाली कर दिया, डुबो दिया अंदर। जैसे ही आपने इस टेस्ट ट्यूब को इस फ्लास्क के अंदर डुबो दिया, डुबोने के बाद क्या होगा, दोनों के बीच में अभिक्रिया होगी। दूसरे केस में हमने क्या किया, टेस्ट ट्यूब को इसके अंदर डुबो दिया। जैसे ही आपने टेस्ट ट्यूब को डुबोया, अब इसके अंदर क्या हुई, अभिक्रिया हो गई। अभिक्रिया होने के बाद क्या बना, नए उत्पाद बने सी और डी। फिर अपन ने क्या किया, अभिक्रिया होने से पहले वेट किया, उसके बाद अभिक्रिया होने के बाद फिर से हमने इसका भार नोट किया, तो वो अपन को मिला फिर से 120 ग्राम।
तो यहां से सिद्ध हो गया, यहां से प्रूफ हो गया कि भाई अभिक्रिया के पहले भी जितना कुल वेट आ रहा था, कुल भार आ रहा था, अभिक्रिया के बाद भी उतना ही भार आ रहा है। इसका मतलब ये चीज़ तय है कि रासायनिक संयोजन के अंदर द्रव्यमान संरक्षण का नियम काम करता है कि इस नियम के अनुसार किसी भी रासायनिक या भौतिक समीकरण में द्रव्यमान को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही द्रव्यमान को नष्ट किया जा सकता है। ये बात एकदम तय है। लेकिन एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हम इसे कर सकते हैं। इसे द्रव्यमान संरक्षण का नियम कहा जाता है। बहुत सिंपल है। यदि क्रियाकारक उत्पाद में पूर्ण रूप से परिवर्तित हो तब क्रियाकारकों के द्रव्यमान का योग उत्पाद के द्रव्यमान के योग के एक समान होता है। मतलब जितना योग इन सब के द्रव्यमान का आएगा उतना ही योग इसके द्रव्यमान का आएगा। यही द्रव्यमान संरक्षण का नियम है। ना तो आपका द्रव्यमान खत्म होगा ना आपका द्रव्यमान बनेगा, ये बात तय है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं अपन आगे की परिभाषा। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले सकते हो। इसके बाद है क्रियाकारकों का कुल द्रव्यमान। ये बहुत मोटी मोटी बात है, उसी बात को अपन ने लिख दिया पूरा का पूरा, है ना। देखिए, क्रियाकारकों का कुल द्रव्यमान बराबर है उत्पादों के कुल द्रव्यमान के। यदि क्रियाकारक पूर्ण रूप से खर्च नहीं होता है तो ऐसे केस में क्या करना पड़ता है, देखो समझो, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैं आपको एक मिनट में क्लियर कर दूंगा। देखिएगा, जैसे मान लीजिए आपने लिया ए प्लस बी और उससे बन रहा है सी प्लस डी। मान लीजिए आपने 100 ग्राम ले लिया। हुआ ये कि अभिक्रिया के अंदर पूरी तरह से जितने भी अभिकारक आपने लिए थे ए और बी, अभिकारक समझते हो ना, जो अभिक्रिया में भाग लेते हैं, जो आपने ये अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं तो ये आपके अभिकारक हैं और ये अभिक्रिया में बन रहे हैं तो ये उत्पाद है। टेंथ क्लास का मेरा एक लेक्चर है जो रासायनिक अभिक्रियाओं के ऊपर फर्स्ट लेक्चर जो है, अगर किसी को रासायनिक अभिक्रिया समझने में दिक्कत है तो वो पहला लेक्चर सुन सकता है, उसमें बिल्कुल बेसिक में समझाया गया अभिकारक क्या होते हैं, उत्पाद क्या होते हैं, वो आप चेक कर सकते हैं। यहाँ मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको अभिकारक उत्पाद का आइडिया है और ये चीज़ आपको समझ में आ रही है। ठीक है, ओके। तो ए और बी को देखें तो ए और बी में मान लो 100 ग्राम आपने लिया और 100 ग्राम अभिकारक ने जो है अभिक्रिया करी, सबके सबने कर ली, जितना ए और बी था सब खत्म हो गया। तो हम ये बात बोल सकते हैं कि भाई जो उत्पाद बना है उसका वजन भी कितना है, 100 ग्राम है। ठीक है, दूसरा केस ये हो सकता है कि भाई ए और बी मिलकर के सी और डी बना रहे हैं और इस केस में क्या हो रहा है, 100 ग्राम आपने लिया था, 100 ग्राम में से 20 ग्राम बच गया। तो ऐसे केस में हम क्या बोल सकते हैं कि हमारा उत्पाद कितना बनेगा फिर, 80 ग्राम। तो आप बोलोगे द्रव्यमान संरक्षण कैसे काम कर रहा है, तो द्रव्यमान संरक्षण ऐसे काम कर रहा है कि आपका जो अभिकारक था उस अभिकारक को मैं आर बोल रहा हूं, तो अभिकारक का वजन था 100 ग्राम, उसमें से उत्पाद बन गया 80 ग्राम और जो बच गया उसको बोलेंगे अवशेष।
वो कितना बच गया, 20 ग्राम आपका बच गया। ये वो है जो आपका अभिकारक ही, अवशेष मतलब है अभिकारक जिसने अभिक्रिया करी नहीं। तो इस तरह से आपका द्रव्यमान संरक्षण का नियम यहाँ काम करेगा और इन दोनों का योग जो है वो आपको 100 ग्राम देखने को मिलेगा। ये बात समझ में आती है? इसी बात को यहाँ चेक कर लो कि आपने किस प्रकार से लिखा है कि जितना क्रियाशील क्रियाकारकों का कुल द्रव्यमान है वो बराबर होगा उत्पाद के कुल द्रव्यमान के प्लस अक्रियाशील क्रियाकारक का द्रव्यमान। जिस क्रियाकारक ने अभिक्रिया नहीं करी है उसका द्रव्यमान आपको एडिशन फॉर्मेट के अंदर देखने को मिलेगा। समझ गए? जो भी बच्चा इस बात को समझ पा रहा है उसको कमेंट सेक्शन में लिखना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको आज कहा है कि आज आपको फोकस रखना है। अगर आप फोकस नहीं रखेंगे तो याद नहीं होगा, समझ में नहीं आएगा और फिर आप कंफ्यूज जाएंगे और आप भी उन्हीं बच्चों की गिनती में आ जाएंगे जिनको टॉपिक समझ में नहीं आता। ठीक है, एग्जाम्पल दे रखा है एक छोटा सा प्यारा सा क्यूट सा एग्जाम्पल है, मजा आ जाएगा देख करके, जिसके अंदर H2 और Cl2 आपस में कनेक्टेड है, कनेक्शन कर रहे हैं, आपस में अभिक्रिया कर रहे हैं, दोनों अभिकारक हैं और क्या बन रहा है, HCl बन रहा है। हम लोगों ने अभिक्रिया को बैलेंस कर लिया। देखो कभी भी द्रव्यमान संरक्षण का नियम लगाना है तो उससे पहले अभिक्रिया को बैलेंस करना है। अभिक्रिया को बैलेंस करने की मैंने मनोहर विधि का इजाद किया था। आपने अगर अभी तक मेरी वो वीडियो नहीं देखा है मनोहर विधि वाला तो वो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि उसके अंदर ये सिखाया गया है कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को झटपट बैलेंस कैसे कर सकते हैं। बहुत आसान तरीका है, वो देख लीजिएगा एक बार। तो H2 और Cl2 ने मिलकर के HCl बनाया, अभिक्रिया हमने बैलेंस कर ली। बैलेंस करने के बाद में हमने H2 का वेट करके देखा तो एक H का एक होता है तो दो H का दो होगा, एक Cl का 35.5 होता है तो दो Cl का 71 होगा। ऐड किया कितना आया 73 ग्राम। फिर HCl का वेट हमने किया, HCl का वेट किया तो वो भी कितना आया 73 ग्राम। इसका मतलब ये हुआ कि आपके अभिकारक और उत्पाद का वेट बराबर आ रहा है। इसका मतलब ये बात बिल्कुल तय है, बिल्कुल निश्चित है कि द्रव्यमान संरक्षण का नियम काम करता है। बढ़िया, और बताइए कोई दिक्कत वाली बात, कोई समस्या, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। रासायनिक संयोजन के नियम में पहले नियम, मैं उम्मीद करता हूँ कि पहला नियम आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया है। इसकी कंप्लीट पीडीएफ आपको application में मिल जाएगी, इसके नोट्स वगैरह सब आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हो। अब इसको छोटा करके मैंने वापस एडजस्ट कर दिया। जब आपको पीडीएफ मिलेगी उसको जूम करोगे सब आपको बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा बिना किसी दिक्कत के। ठीक है, फिर आगे बढ़े। चलो अब बात करेंगे निश्चित अनुपात के नियम के बारे में। तो पहला नियम संपन्न होता है, द्रव्यमान संरक्षण का नियम जो है फर्स्ट नियम, वो बिल्कुल संपन्न हो चुका है। ठीक है, बढ़िया। अब ध्यान दीजिएगा, ये स्टार्टिंग के दो नियम तो आपको आसान लगेंगे, उसके बाद के जो नियम है ना उनमें आपको दिमाग लगाना पड़ेगा।
स्टार्टिंग के दो नियम समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान होगा, आपको लगेगा ये तो हलवा है, है ना। उसके बाद जब आगे के नियम आएंगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ यार इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है। ओके, पढ़िए, बहुत आसान है, बहुत ही आसान है। निश्चित अनुपात का जो नियम है ये प्राउस्ट ने दिया था। ये नियम बहुत सिंपल है। ये कहता है एक काम करो, आप पानी लेकर के आओ। कहां कहां से पानी लाना सुनो, एक काम करना, पानी लेकर के आओ आरओ से, पानी लेकर के आओ अपने घर से, घर की मटकी से, पानी लेकर के आओ आप इंडिया से, इंडिया के किसी गांव से, पानी लेकर के आओ आप अमेरिका से, पानी लेकर के आओ आप स्विट्जरलैंड से, पानी लेकर के आओ आप सऊदी अरब से, पानी लेकर आओ दुबई से, पानी लेकर के आओ बांग्लादेश से, पानी लेकर के आओ श्रीलंका से, पानी लेकर के आओ भूटान से, पानी लेकर के आओ अपने गल की नाली से। इन सब जगहों से पानी लेकर के आओ। दुनिया में किसी भी हिस्से से आप पानी ले आओ, पानी का फॉर्मूला H2O ही होगा। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में पानी बनाओ, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि पानी का फॉर्मूला H2O4 हो गया या H2O3 हो गया, ऐसा कभी नहीं होगा। तो इसने कहा कि कभी भी कोई भी यौगिक बनता है, कभी भी परमाणु आपस में जुड़ते हैं और यौगिक का निर्माण करते हैं, कभी भी परमाणु आपस में जुड़ते हैं और यौगिक का निर्माण करते हैं, तो वो जब निर्माण कर रहे होते हैं तो एक निश्चित अनुपात में जुड़ते हैं। जब वो ऐसा कर रहे होते हैं तो वो एक निश्चित अनुपात में जुड़ते हैं, कभी भी अंट शंट जुड़ करके यौगिक का निर्माण नहीं करते। और यहाँ पे वो निश्चित अनुपात कौन सा है? अगर परमाणुओं के हिसाब से देखें तो वो निश्चित अनुपात है दो अनुपात एक, और अगर अपन द्रव्यमान के हिसाब से देखें तो हाइड्रोजन का द्रव्यमान एक होता है, दो हाइड्रोजन है तो दो, और ऑक्सीजन का होता है सोलह, तो ये अनुपात है एक बटा आठ। तो द्रव्यमान के हिसाब से देखें तो ये अनुपात एक बटा आठ है, और परमाणुओं के हिसाब से देखें द्रव्यमान दो इस दो अनुपात एक है। परंतु पानी आप कहीं से भी लेकर के आओ, आपका अनुपात यही मिलेगा। यही है आपका सिंपल निश्चित अनुपात का नियम। पढ़िए इसको और इसको समझने की कोशिश कीजिए। नियम कहता है कि इस नियम के अनुसार यौगिक में उपस्थित प्रत्येक परमाणु का भार के अनुसार अनुपात समान रहता है, चाहे यौगिक को विभिन्न स्रोतों से प्राप्त किया जाए, अर्थात यह यौगिकों के बनने की विधि या यौगिकों को प्राप्त करने के स्रोत पर निर्भर नहीं करता। कहने का मतलब आप पानी कहीं से भी लेकर के आओ, नाले से और बाहर से, समुंदर से, यहाँ से वहाँ से, कहीं से भी पानी लेकर के आओ, उस पानी का फॉर्मूला H2O ही होगा और उसके अंदर भार के हिसाब से जो अनुपात चल रहा है वो दो अनुपात सोलह ही चलेगा, चाहे आप कुछ भी कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं। उदाहरण के लिए अमोनिया के अणु का सूत्र हमेशा NH3 होता है, चाहे अमोनिया के एक अणु में एक N होता है और तीन हाइड्रोजन होते हैं, अर्थात अनुपात होगा सत्रह और चौदह का।
सत्रह ग्राम अमोनिया होता है, चौदह ग्राम, सत्रह ग्राम अमोनिया में चौदह ग्राम नाइट्रोजन और तीन ग्राम हाइड्रोजन होती है। मतलब कैसे बोल रहा है वो, इस तरह से बोल रहा है, जैसे एन एच थ्री है तो एन एच थ्री का जो टोटल वेट है उसको जब आप करने जाओगे तो वो निकल के आएगा सत्रह ग्राम, उसके अंदर नाइट्रोजन का जो वेट है वो है चौदह ग्राम और एक हाइड्रोजन का वेट एक होता है, तीन हाइड्रोजन तो तीन है, तो चौदह ग्राम अनुपात तीन ग्राम, तो अनुपात कितना हो गया चौदह अनुपात तीन। ये अनुपात आपको एन एच थ्री में देखने को मिलेगा, ये बात को समझा रहा है। ऐसे ही जल को दूसरा एग्जाम्पल एक और दिया है, आप जल को किसी भी सूत्र से प्राप्त करो उसके अंदर H और O का जो भार का अनुपात है वो सदैव एक अनुपात आठ ही आपको मिलेगा, उसके अंदर कोई भी चेंज आपको नजर नहीं आएगा। चलो बताओ फिर यहां तक कोई समस्या, कोई दुख जीवन के अंदर, किसी भी प्रकार का दुख अगर आपको आ रहा हो तो बताइए, मैं आपको उस दुख से निजात दिलाता हूँ, दूर करता हूँ उस समस्या को। तो निश्चित अनुपात का जो नियम है, उम्मीद करता हूँ कि निश्चित अनुपात का नियम आपको बढ़िया समझ में आ रहा होगा। आ गया, मस्त समझ में आ गया निश्चित अनुपात का नियम। आगे बढ़े, ठीक है। अब आता है गुणित अनुपात का नियम। इसको समझने में आपको दिमाग लगाना पड़ेगा और इसमें चाहता हूं कि आप लोग यहां पे अपना दिमाग के घोड़े खोल लें, क्योंकि अब आपको इस टॉपिक को समझने के लिए फोकस करने की जरूरत पड़ेगी। अब आपको फोकस करना ही पड़ेगा, बिना फोकस किए काम नहीं चलेगा। अब आपको दिमाग लगाना है, फोकस करना है बहुत अच्छे से, है ना, बहुत अच्छे से दिमाग लगाना है इस टॉपिक के अंदर। मजा भी आएगा बहुत ज़्यादा, समझ में आ जाएगा तो, और अच्छा भी लगेगा। क्या कहता है ये टॉपिक, देखिए ये कहता है, ये क्या से निकल के आया, अच्छा इधर से, एक सेकंड, ठीक है। ये नियम किसने दिया था सबसे पहले वो समझ लो। ये नियम दिया था डाल्टन ने। डाल्टन ने क्या कहा था, इस नियम के अनुसार जब दो तत्व मिलकर के एक से अधिक यौगिक बनाते हैं तब एक तत्व के द्रव्यमान जो दूसरे तत्व के निश्चित द्रव्यमान संयोग करते हैं एक दूसरे के सरल अनुपात में होता है। मुझे पता है कि जब इसकी परिभाषा को बच्चे पढ़ते हैं ना तो ये होता है बच्चा, और ये परिभाषा ऊपर से निकल जाती है और लगभग वो दूरी जो है वो मापी गई है एक फुट की दूरी होती है। जब भी बच्चा इसको समझने की कोशिश करता है एक फुट ऊपर से ऐसा देखा गया है कि टॉपिक निकल जाता है अगर अपन परिभाषा को पढ़ते हैं तो। इसलिए मैं ये कहता हूं कि परिभाषा को ना पढ़ें और टॉपिक पे ध्यान दें। मैं समझाता हूं आपको।
अपन दो तत्वों को फिक्स कर रहे हैं, ध्यान देना, अब मैं समझाने जा रहा हूं, यहां से आपको फोकस करना है। दो तत्वों को फिक्स कर रहे हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को। और मैं ये कह रहा हूं कि हाइड्रोजन ऑक्सीजन को मैंने परमिशन दी है कि तुम जाओ और जा करके कुछ यौगिक बना करके मेरे सामने लेकर के आओ। तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन को अपने परमिशन दी कि तुम जाओ और कुछ यौगिक बना करके हमारे सामने पेश करो। तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन निकले यौगिक बनाने के लिए। हाइड्रोजन निकला, उसने कहा ऑक्सीजन को चल बेटा मिलते हैं अपन आपस में, चल बनाते हैं जल, तो क्या बना H2O। फिर मैंने कहा कि एक काम करो, एक और यौगिक बनाओ, तो इन्होंने कहा कि ठीक है चलो मिलते हैं, तो इन्होंने मिले और बना H2O2। तो हाइड्रोजन ने, अब इसमें एक चीज कॉमन आपने नोटिस करी हो तो कॉमन नोटिस करने वाली बात यह है कि अगर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ने दो यौगिक बनाए हैं तो उसमें एक बंदा फिक्स है, हाइड्रोजन। पहले वाले केस में भी हाइड्रोजन दो ही है, दूसरे वाले केस में भी हाइड्रोजन दो ही है। फर्क किस बात का है? ऊपर वाले केस में ऑक्सीजन एक है और नीचे वाले केस में ऑक्सीजन दो है। अब अगर आपसे कोई कहे कि गुणित अनुपात के नियम को एग्जाम्पल की सहायता से समझाइए और ये क्लियर कीजिए कि ये नियम किस प्रकार से काम करता है, तो उसको समझाना बेहद आसान है। बस आपको इस बात पे फोकस करना पड़ेगा कि आपने दो तत्व लिए और उन दो तत्वों ने दो यौगिक बनाए, दो से ज़्यादा भी बना सकते हैं। उस केस में हाइड्रोजन तो दोनों में कितना है, दो और दो। मैं इनकी गिनती नहीं लिख रहा, भार लिख रहा हूं। एक हाइड्रोजन का भार एक है तो दो हाइड्रोजन का दो होगा। ऑक्सीजन कितना है, एक ऑक्सीजन है पहले वाले केस में, तो ऑक्सीजन का भार कितना हो गया, सोलह। दूसरे वाले केस में कितनी ऑक्सीजन है, दो, तो दो का कितना हो गया, बत्तीस। अब अगर आप चेक करें, जो चीज आपको पता लगानी है, जो चीज नियम में लिखी हुई है कि H2O के अंदर भार इस प्रकार से और H2O2 के अंदर भार इस प्रकार से, कौन सी चीज फिक्स है, हाइड्रोजन फिक्स है। अगर हाइड्रोजन फिक्स है तो दूसरे वाले का अनुपात चेक करो, दूसरे वाले का अनुपात है सोलह अनुपात बत्तीस, जिसको सॉल्व करेंगे तो वो आएगा एक अनुपात आठ, सॉरी एक अनुपात दो। आप चेक कर सकते हैं, ये अपने आप में एक सरल अनुपात है। और इसी की बात हो रही थी कि जब, अब पढ़ो नियम आपको समझ में आ जाएगा, एक ही बार में पढ़ाई कीजिए। इस नियम के अनुसार जब दो तत्व मिलकर, तो ये अपने दो तत्व हैं हाइड्रोजन ऑक्सीजन, जब दो तत्व मिलकर एक से अधिक यौगिक बनाते हैं तो इसने एक से अधिक यौगिक बनाया, एक बनाया H2O, दूसरा बनाया H2O2, तब एक तत्व के द्रव्यमान, एक तत्व का द्रव्यमान, एक तत्व कौन सा है, हाइड्रोजन, इस एक तत्व का द्रव्यमान जो दूसरे तत्व के निश्चित द्रव्यमान से संयोग करता है, एक तत्व का द्रव्यमान, इस केस में वो एक तत्व कौन है? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन पहले वाले केस में भी दो हाइड्रोजन से जुड़ रहा है और दूसरे वाले केस में भी दो हाइड्रोजन से जुड़ रहा है। तो जो एक निश्चित द्रव्यमान संयोग करता है उसका खुद का जो अनुपात होता है वो एक दूसरे के साथ सरल होता है। मतलब ऑक्सीजन जो है वो हाइड्रोजन के साथ में जब फिक्स अनुपात में जुड़ रही है तो इस ऑक्सीजन और इस ऑक्सीजन का जो अनुपात है वो एक सरल अनुपात आ रहा है एक अनुपात दो। ये आपका है गुणित अनुपात का नियम, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। अभी एक और एग्जांपल से क्लियर करूंगा, ऐसी भी क्या बात है, यहां तक समझ लो आप। जिन बच्चों को पहली बार में समझ में आ गया है वो हाथ ऊपर करें, जिन बच्चों को पहली बार में समझ में आ गया है वो हाथ ऊपर करें। एग्जाम्पल खूब दे दूंगा यार, इतने एग्जाम्पल दूंगा थक जाओगे तुम लोग, थक ही जाओगे बिल्कुल, इतने एग्जाम्पल दे दूंगा, चिंता ही मत करो। तुम लोग मस्त रहो बस, तुम लोग खुश रहो, ठीक है। आगे बढ़े, ओके, वापस समझाऊं। ये जो नियम है, इस नियम के अनुसार जब दो तत्व मिलकर के, ये दो तत्व हैं आपके, दो तत्व मिलकर के एक से अधिक यौगिक बनाते हैं, ये इनका पहला यौगिक हो गया, इनका दूसरा यौगिक हो गया, तब एक तत्व के द्रव्यमान, एक तत्व का द्रव्यमान मतलब इसकी बात हो रही है, एक तत्व का द्रव्यमान जो दूसरे के निश्चित द्रव्यमान से संयोग करता है, ऑक्सीजन इधर भी दो हाइड्रोजन जुड़ रही है, ऑक्सीजन इधर भी दो हाइड्रोजन जुड़ रही है, वो खुद के अनुपात में सरल अनुपात में होते हैं। मतलब ऑक्सीजन जब हाइड्रोजन जुड़ रही है तो निश्चित क्रम में जुड़ रही है, और ऑक्सीजन का आपस में अनुपात करें तो वह अनुपात कैसा आ रहा है, एकदम सरल, एक अनुपात दो। दैट्स इट. आ गया, बढ़िया। ये एग्जाम्पल नोट करो, फिर इसी जगह पे मैं दूसरा एग्जाम्पल दूंगा ताकि चीजें यहीं की यहीं क्लियर हो जाए और आपको ज्यादा भटकना ना पड़े। ठीक है, हो गया, बढ़िया। अब अपन ले रहे हैं दो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, ठीक है, और उनको हमने कहा कि तुम जाओ, जी लो अपनी जिंदगी और जा करके धमाधम कुछ यौगिक बना करके हमारी खिदमत में पेश करो। तो उन्होंने बनाना शुरू किया। हमने उनको कहा कि भाई तुम जाओ और कुछ यौगिक बना करके हमारी खिदमत में पेश करो ताकि हम उसको देखें। तो नाइट्रोजन ऑक्सीजन निकले अपने घरों से और अपने घरों से निकल करके उन्होंने कुछ यौगिक बना के दिए हमको, N two O, N O, N two O, note करें सभी बच्चे, N two O, N O, N two O three, N two O four, N two O five, N two O three, N two O four, N two O five, ये इन्होंने बना करके हमें दे दिए।
अब इसमें अगर चेक करें तो अनुपात निकालना शुरू करते हैं। N2 दो नाइट्रोजन है, चौबीस सॉरी चौदह, एक नाइट्रोजन का चौदह होता है, तो अट्ठाईस अनुपात सोलह, या एक नाइट्रोजन एक ऑक्सीजन है, चौदह अनुपात सोलह, दो नाइट्रोजन है अट्ठाईस अट्ठाईस, आ रहा है समझ में? ठीक है। तीन ऑक्सीजन है अड़तालीस, अट्ठाईस, चार ऑक्सीजन है चौंसठ, दो नाइट्रोजन है अट्ठाईस, पांच ऑक्सीजन है अस्सी, ये अनुपात आता है। अब इन्होंने अलग अलग यौगिक बनाए, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ने मिलकर के खूब सारे यौगिक बनाए। पहला N2O, दूसरा NO, तीसरा N2O3, N2O5, N2O4, N2O5, ठीक है। इन सब में ऑक्सीजन जो कंबाइन हो रही है, ऑक्सीजन जो जुड़ रही है, वो दो नाइट्रोजन से ही जुड़ रही है हर बार, दो नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन। तो एक को तो अपन को फिक्स करना पड़ता है और दूसरे में चेक करना पड़ता है कि अनुपात कैसा आ रहा है। हाँ, एक जगह ऐसा नहीं है, N और O जो है उसका अनुपात कितना है, चौदह अनुपात सोलह। तो इसको अगर सेट करना है तो दोनों को दो से गुणा कर दो तो यह अनुपात आ जाएगा अट्ठाईस गुणा बत्तीस। कर सकते हैं ना अपन भाई, ऐसे कहीं पे लिखा हुआ है एक अनुपात दो, तो इसको दो से गुणा कर दो, दो अनुपात चार हो जाएगा, जब ये कटेगा तो वापस से ये आ जाएगा। तो अगर NO के अंदर नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात चौदह अनुपात सोलह है तो उसको आप अट्ठाईस अनुपात बत्तीस के रूप में भी लिख सकते हो। अगर आपने ऐसा कर दिया तो इसके बाद तो आपका काम आसान हो गया चेक करने के लिए। देखो ये अट्ठाईस, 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 मतलब ऑक्सीजन एक निश्चित अनुपात में दूसरे के निश्चित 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 आप कह सकते हो भार के साथ में दूसरे के साथ में जुड़ रहा है। अब अपन को ये चेक करना है कि इनका आपस में अनुपात कितना है। अगर इनका आपस में सरल अनुपात हुआ तो ये नियम काम कर जाएगा। चेक करते हैं, चेक करते हैं, ध्यान से देखिए, पढ़िए पूरा। इस नियम के अनुसार जब दो तत्व मिलकर के एक से अधिक यौगिक बनाते हैं, इन दो तत्वों ने मिलकर के खूब सारे यौगिक बनाए, फॉर एग्जाम्पल पांच बनाए, तब एक तत्व के द्रव्यमान जो दूसरे तत्व के निश्चित द्रव्यमान से संयोग करता है, तो वो तत्व कौन है जो दूसरे के निश्चित से संयोग कर रहा है? वो तत्व ऑक्सीजन है, क्योंकि वो हमेशा 28, 28, 28, 28, 28 नाइट्रोजन के साथ में संयोग कर रहा है। तो वो तत्व जो सामने वाले के निश्चित भार से संयोग कर रहा है, निश्चित भार से जुड़ रहा है, वो खुद में सरल अनुपात में रहेगा एक दूसरे के साथ में। मतलब ऑक्सीजन जो है वो एक दूसरे के साथ में सरल अनुपात में होते हैं। आप खुद ही चेक कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। उठाओ इसको, सोलह अनुपात बत्तीस अनुपात अड़तालीस अनुपात चौंसठ अनुपात अस्सी, काटापीटी करोगे एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पाँच, ये आप चेक कर सकते हो, सरल अनुपात के अंदर है।
आ गया समझ में? आप कमेंट करके बताओ कि ये टॉपिक आपको मक्खन हुआ या नहीं हुआ जल्दी से, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था। इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स भी मुझे अगली क्लास में करवाने हैं, बट पहले आप टॉपिक समझ लें तो न्यूमेरिकल्स करवाने में मज़ा भी आए और आप चीज़ों को सही से देख भी पाएँ। बताइए, समझ में आ गया? गुणित अनुपात का नियम बिल्कुल क्लियर है, किसी भी बच्चे को इसमें डाउट नहीं रहेगा आज के बाद। कोई भी बच्चा ऐसा तो नहीं होगा जो ये कहेगा कि मुझे समझ में नहीं आया, डाउट है। दो एग्जाम्पल देखिए क्लियर किया है आपको मैंने। अब आपका लिखना बनता है कमेंट सेक्शन में, तभी मैं आगे बढ़ पाऊंगा और आपको और एग्जाम्पल्स दे पाऊंगा। क्लियर है? चलो बहुत खुशी की बात, आगे बढ़ें, अगला समझें। अब लास्ट वाला अगर आपने समझ लिया ना तो जंग जीत लोगे आज की क्लास की। सबसे महत्वपूर्ण जंग आज ही है, जिसके अंदर आप लोग ये सीखने वाले हो, ये जानने वाले हो कि आखिरी नियम कौन सा है। इसके बाद दो नियम और हैं, हालांकि वो बहुत सिंपल है, अगली क्लास में देखेंगे। गुणित अनुपात के बाद में जो नियम सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है वो नियम है व्युत्क्रम अनुपात का नियम। इस नियम को समझना अपने आप में एक छोटी मोटी महाभारत है, जिसको यह नियम समझ में आ जाता है वो बहुत बड़ी जंग जीत लेता है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ जाएगा, आप मस्त तरीके से सीख जाओगे। शुरू करते हैं। हम लोगों ने एक काम किया, हम लोगों ने एक चीज फिक्स कर दी, हम लोग कार्बन पे को लेकर के चले। सुनना ध्यान से, मैं एग्जांपल समझाता हूं। हम लोग कार्बन को लेकर के चले, हमने ये कहा कि इस कार्बन से हम दो लोगों को मिलवाएंगे। ये नियम बाद में पढ़वाऊंगा, पहले समझा रहा हूं। हमने ये कहा, हमने ये फिक्स कर दिया, कार्बन को हमने फिक्स कर दिया। एक एग्जाम्पल दूंगा, एक ही समझ में आ जाएगा आपको। दूसरा एग्जाम्पल आपका होमवर्क है, आपको ढूंढ करके लेके आएंगे। पहला एग्जाम्पल सुनो, आराम समझना, जल्दीबाजी मत करना। हमने कहा कि हम कार्बन को फिक्स कर देंगे और उस कार्बन से हम दो लोगों को मिलवाएंगे, एक तो ऑक्सीजन को और एक हाइड्रोजन को, और हम ये चेक करेंगे कि वो किस अनुपात में कार्बन से जुड़ रहे हैं। हम कार्बन को फिक्स कर देंगे, वापस सुनना ध्यान से बच्चों, फोकस। हम कार्बन को फिक्स कर देंगे और हम ये बोलेंगे कि अब हम कार्बन से दो लोगों को जुड़वा रहे हैं, एक तो ऑक्सीजन को और एक हाइड्रोजन को, और हमें ये चेक करना है कि वो कार्बन से किस अनुपात में जुड़ते हैं। ठीक है, तो कार्बन ने और ऑक्सीजन ने जुड़ करके बनाया CO2, और CO2 के अंदर अगर हम अनुपात चेक करें तो कार्बन है 12, एक ही तो है, और ऑक्सीजन है 32।
तो ये एक अनुपात आ गया। हमने कहा भाई कार्बन हाइड्रोजन जुड़ो आपस में, कार्बन फिक्स रहेगा, कार्बन एक ही होगा, तो कार्बन और हाइड्रोजन आपस में जुड़े, क्या बना CH4, और उस CH4 के अंदर जब हमने अनुपात चेक किया तो कार्बन हाइड्रोजन का अनुपात कितना आया, बारह अनुपात चार। यहां तक समझ में आया। अब अगर CO2 के साथ में CO2 में कार्बन फिक्स है बारह, ये कार्बन भी फिक्स है बारह, अब ऑक्सीजन को उठाएं और हाइड्रोजन को उठाएं तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का अनुपात, ये ऐसा करता हूं, ऐसे लिखता हूं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना आ रहा है, चार अनुपात बत्तीस, चार अट्ठे बत्तीस होता है, तो ये कितना आ रहा है, एक अनुपात आठ। यहां तक की बात समझ में आ गई आपको? आराम से समझो क्योंकि बस खेल खत्म होने ही वाला है, आज की क्लास सफल होने ही वाली है अगर आपने इसको समझ लिया तो। वापस से एक बार समझाते हैं, आप लोग कॉपी पेन लेकर के बैठो, अगर कॉपी पेन लेकर के बैठोगे, मेरे साथ साथ खुद लिखोगे तो जल्दी समझ में आएगा। हमने क्या कहा, हमने ये कहा कि हम कार्बन को फिक्स कर रहे हैं, कार्बन को फिक्स कर दिया हमने, भाई कार्बन एक ही होगा, उसके साथ हम दो लोगों को जोड़ रहे हैं, एक तो ऑक्सीजन को एक हाइड्रोजन को, और ये चेक कर रहे हैं कि वो किस अनुपात में जाकर के जुड़ी। तो ऑक्सीजन जब कार्बन जुड़ी तो बना CO2, उस CO2 में ऑक्सीजन थी बत्तीस। जब हाइड्रोजन कार्बन के साथ में जुड़ा तो वो बना, उसने बनाया CH4, और उस CH4 में जो हाइड्रोजन है वो चार थी, तो अनुपात कितना हो गया हाइड्रोजन ऑक्सीजन का, चार अनुपात बत्तीस, एक अनुपात आठ। इधर से अपन ने ऑक्सीजन का अनुपात निकाला और इधर से अपन ने हाइड्रोजन का अनुपात निकाला और अलग अलग जगह पर अनुपात चेक कर लिया। फिर हमने कहा कि अब सुनो तुम ऑक्सीजन हाइड्रोजन, अब तुम दोनों सुनो, अब तुम दोनों आपस में जुड़ो। पहले तुम कार्बन के साथ जुड़ रहे थे, जब तुम अलग अलग कार्बन के साथ जुड़े तो हमने देख लिया कि तुम्हारा अनुपात एक अनुपात आठ है। अब तुम एक काम करो, आपस में जुड़ो। तो जब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन आपस में जुड़ेगी तो बनाएगी H2O। उस H2O के अंदर चेक करो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना है, तो उसमें चेक किया तो वही दो अनुपात सोलह काटा तो एक अनुपात आठ। बल्ले बल्ले हो गया। यही तो बताना था कि भैया अगर दो तत्व किसी तीसरे तत्व के साथ अलग अलग संयोग करते हैं तो उस समय उनका जो अनुपात होता है वो वही होता है जब वो आपस में संयोग करते हैं, या फिर थोड़ा बहुत फर्क आता है। जैसे अगर ये एक अनुपात आठ है तो आपने देखा ये दो अनुपात सोलह है, मतलब सरल अनुपात ही मिलेगा आपको। काटा पीटी करोगे या तो लगभग बराबर आ जाएगा या फिर वन अनुपात दो अनुपात तीन, इस प्रकार का पैटर्न रहेगा। यही है आपका व्युत्क्रम अनुपात का नियम, यही है आपका व्युत्क्रम अनुपात का नियम। अब डेफिनेशन देखो और समझो, आपको क्लियर हो जाएगा कि मैंने क्या कहा। एक बार फिर से मैं आपको समझाऊंगा, बट उससे पहले आप खुद एक बार देखो ताकि आपको क्लियर हो।
देखिए देखिए देखिए, खुद से देखिए, समझिए। ले लिया, आ गया समझ में? एक बार फिर से इसको समझाता हूं और एक एग्जाम्पल और दूंगा, ठीक है। मुझे पता है कुछ बच्चे ऐसे हैं जो मन में थोड़ा थोड़ा समझे हैं बट झिझक के मारे बोल नहीं रहे हैं कि सर वापस कराएंगे कि नहीं कराएंगे, सर हमको डांट तो नहीं देंगे। अरे भाई मैं किसी को नहीं डांटूंगा कभी भी। आप लोगों को जो सवाल पूछना है पूछो, आपको वापस रिपीट करवाना लिख दो वंस मोर, हम तो यहाँ खड़े ही पढ़ाने के लिए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सौ बार पूछो भले ही, बट जब एक बार समझ में आ जाए तो उसको याद अच्छे से कर लो, इतना मेरा आपसे विनम्र निवेदन है। शुरू करते हैं। जब एक तत्व आपने फिक्स कर दिया कार्बन और उसके साथ आपने अनुमति दी दो तत्वों को जुड़ने के लिए, भाई जाओ जुड़ो, तो ऑक्सीजन जाकर के जुड़ा उसने बनाया CO2, hydrogen जाकर के जुड़ा उसने बनाया CH4। आपने चेक किया कि CO2 के अंदर कितना द्रव्यमान भार का रेशियो है, तो ये हो गया बारह अनुपात बत्तीस, है ना। और आपने CH4 में चेक किया तो ये था बारह अनुपात चार। फिर आपने इन दोनों का चेक किया कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का कितना आया, तो यह आया चार अनुपात बत्तीस, इसकी काटापीटी करी तो एक अनुपात आठ। मतलब जब दो तत्व किसी तीसरे तत्व के निश्चित अनुपात के साथ में जुड़े, निश्चित भार के साथ में जुड़े, तो उनका अनुपात कितना आया, एक अनुपात आठ। फिर आपने कहा कि एक काम करो, अब तुम आपस में जुड़ो, तो आपस में जुड़े तो बनाया H2O, और H2O का अनुपात देखा तो वो आया दो अनुपात सोलह। ऐसे नहीं करने का, दो अनुपात सोलह उसको काटा तो वो आ गया एक अनुपात आठ। तो जब वो आपस में जुड़े तो उसी अनुपात में जुड़े जो अनुपात ये था, या फिर कभी-कभी उस अनुपात में गुणनफल देखने को मिलता है, बाकी होता वो आसपास का ही है। तो अब आप पढ़िए, आपको अब परिभाषा एकदम मक्खन हो जाएगी, एक ही बार में समझ में आ जाएगा। इस नियम के अनुसार दो या दो से अधिक पदार्थों के भार, दो या दो से अधिक पदार्थों के भार जो रासायनिक रूप में अलग-अलग किसी तीसरे पदार्थ के भारों से क्रिया करते हैं, तीसरे पदार्थ के समरूप भारों से क्रिया करते हैं, मतलब इसने भी इस कार्बन के बारह से ही क्रिया करी, बारह भार एक कार्बन, इसने भी इसके बारह भाग से ही क्रिया करी, देख लो आप बारह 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 द्रव्यमान एक कार्बन। तो वे परस्पर जब क्रिया करते हैं, मतलब ये और ये परस्पर जब क्रिया करते हैं तो वही भार होते हैं या उनके सरल गुणित होते हैं, या तो वही भार देखने को मिलेगा जैसे यहाँ पे आपको मिला एक अनुपात आठ एक अनुपात आठ, या फिर आपको जो है सरल गुणित अनुभार देखने को मिलेगा। यही है आपका व्युत्क्रम अनुपात का नियम। एग्जाम्पल मैंने आपके सामने रख दिया ताकि आप समझ सकें और देख सकें।
बताइए, कमेंट करके बताओ यार। अब तो आपको एक और एग्जांपल देने की इच्छा है मेरी, पर उससे पहले आप थोड़ा सा कमेंट करें ताकि हम देख सकें कि आपने समझा नहीं समझा। ये मैंने ले ली परिभाषा, एक और एग्जाम्पल दूंगा मैं आपको ताकि आपको और बढ़िया से समझ में आ जाए। एक और एग्जाम्पल के साथ में अपन समझेंगे। हमने एक काम किया, हमने कहा, हमने दो तत्व लिए, हमने एक तत्व फिक्स कर दिया हाइड्रोजन। एक और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर टू, वो कहते हैं ना जितने एग्जाम्पल दो उतना बढ़िया समझ में आता है, है ना? आ गया, बढ़िया। तो आपने हाइड्रोजन को फिक्स कर दिया। जैसे पहले आपने किसको फिक्स किया था? पहले आपने कार्बन को फिक्स किया था ना, इस बार आपने हाइड्रोजन को फिक्स कर दिया, ठीक है। सल्फर और ऑक्सीजन को आपने कहा कि जाओ जी लो अपनी जिंदगी और अलग अलग यौगिक बनाओ। सल्फर ने बनाया हाइड्रोजन के साथ मिलकर के H2S और ऑक्सीजन ने जाकर के बनाया H2O। तो H2S के अंदर चेक करो और H2O के अंदर चेक करो कि सल्फर ऑक्सीजन का भार कितना क्या कैसे आ रहा है। तो H2S में चेक किया तो दो अनुपात बत्तीस, सल्फर का बत्तीस होता है। यहां चेक किया तो दो अनुपात सोलह। तो हाइड्रोजन तो फिक्स था, सल्फर और ऑक्सीजन का ही अपन को चेक करना था। तो सल्फर अनुपात ऑक्सीजन चेक किया यहां से तो बत्तीस अनुपात सोलह मतलब दो अनुपात एक, ऐसा निकल के आया। फिर हमने कहा कि एक काम करो, अब सल्फर और ऑक्सीजन तुम आपस में मिलकर के यौगिक बनाओ। तो इन्होंने बनाया SO2। उस SO2 में हमने चेक किया अनुपात, तो बत्तीस अनुपात बत्तीस, बत्तीस अनुपात बत्तीस कितना आया? एक अनुपात एक। अब आप चेक करो, ये जो एक अनुपात एक है और ये जो दो अनुपात एक है, ये एक दूसरे का क्या है? सरल गुणित। जैसे इसको लिखोगे तो एक बटा एक लिखोगे, इसको लिखोगे तो दो बटा एक लिखोगे। तो इसको अगर मैं एक सरल संख्या दो से गुणा कर दूं तो ये अनुपात आ जाएगा। इसका मतलब आप ये बोल सकते हो कि ये दोनों जो है, ये दोनों अनुपात किस रूप में आए हैं? सरल गुणित के रूप में आए हैं। तो एक एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया एग्जैक्टली बराबर वाला, जिसके अंदर एग्जैक्टली बराबर आया था। एक सेकंड, वही कहां गया यार, एक सेकंड, ये रहा, ये रहा।
इसमें एग्जैक्टली बराबर आ गया था एक अनुपात आठ, एक अनुपात आठ। इसमें या तो वही होते हैं, देखो लिखा है ना, या तो वही भार होते हैं या फिर सरल गुणित होते हैं। तो अगले एग्जाम्पल के अंदर मैंने आपको एक एग्जाम्पल ऐसा भी दे दिया जिसके अंदर सरल गुणित है। ये अनुपात है एक बटा एक, ये अनुपात है दो बटा एक, इस अनुपात को दो से गुणा कर दो, सरल संख्या से गुणा कर दो, सरल गुणित है। मतलब आप ये बोल सकते हो कि यहां पर जो अनुपात है, ये जो अनुपात है, ये अनुपात इस अनुपात को दो से गुणा करने पर आ सकता है, तो सरल गुणित हो गया। बताओ, दोनों एग्जाम्पल, दोनों तरह के एग्जाम्पल आपको दे दिए मैंने। ये बात लिखी हुई है कि एक दूसरे के सरल अनुपात में होते हैं और आप इस बात को समझ सकते हो। अब कमेंट करके बताओ कि आपको समझ में आ गया कि नहीं आया है। सारी परिभाषा वगैरह बता दी, सब कुछ बता दिया आपको। परस्पर क्रिया करने वाले भारी होते हैं या फिर उनके सरल गुणित होते हैं, दोनों परिभाषाएं दो तरह से समझा दी आपको, एग्जाम्पल दोनों दे दिए। ये एग्जाम्पल की लैंग्वेज भी लिखी हुई है, चाहो तो पढ़ सकते हो, बाकी मैंने पूरा क्लियर आपको कर ही दिया है। अब मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया है। और इसी बात पे जितने भी बच्चे क्लास में बैठे हुए हैं उन सभी बच्चों का लाइक करना बनता है। अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक करना है, और अगर ये सारे नियम समझ में आ गए हैं तो कमेंट करना है। कमेंट में क्या करना है सुनो, थोड़ी मेहनत लगेगी आपकी, बट मैं आपसे विनम्र निवेदन करूंगा कि कमेंट में गुणित अनुपात का नियम जरूर लिखिएगा, क्योंकि गुणित अनुपात का नियम ही एक ऐसा नियम है जिसको समझना थोड़ा मुश्किल होता है। तो विथ एग्जाम्पल, तो गुणित अनुपात का नियम आपको जो है, यही आपका होमवर्क है कि गुणित अनुपात का नियम विथ एग्जाम्पल जो है आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। अभी लगभग सौ बच्चे क्लास में हैं, तो मैं चाहूँगा कि वो सारे बच्चे जो है कमेंट करें। मैं चेक करूँगा कि हर एक बच्चा कमेंट करके गुणित अनुपात का नियम विथ एग्जाम्पल लिखे। ये एग्जाम्पल भी लिख सकते हो या फिर आप ये एग्जाम्पल भी लिख सकते हो, जो आपको पसंद आता है, बट आपको लिखना जरूर है। इसी के साथ आज की क्लास को एंड करते हैं, इस उम्मीद में कि आप सभी को चीज़ें समझ में आ गई हैं और अब आपको गुणित अनुपात का नियम, व्युत्क्रम अनुपात का नियम, इन सबको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये व्युत्क्रम अनुपात का नियम था, इसके पहले वाला जो था वो गुणित अनुपात का नियम था, और निश्चित अनुपात का नियम भी आपने पढ़ लिया, और आपने पढ़ा है अब उससे पहले रासायनिक संयोजन में द्रव्यमान संरक्षण का नियम। दो नियम और हैं, उनको अपन अगली क्लास में कवर करेंगे। अब आपके पास दो दिन का समय है, सैटरडे संडे आराम से बैठ के रिवाइज कीजिए, पढ़ाई कीजिए। मंडे को आपकी अगली क्लास होगी। तो इसी के साथ कि आप लोग सब खुश हैं, सुरक्षित हैं, अपने अपने घरों में हैं, खुद का ध्यान रख रहे हैं, पढ़ाई फुल कर रहे हैं। आपसे विदा लेना चाहूँगा। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, ध्यान रखिए खुद का, मस्त रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में। और जिन्होंने जिन्होंने भी अभी तक बैच ज्वाइन नहीं किया है, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए या फिर कॉल करके अपना बैच ज्वाइन कर लीजिए, ताकि टाइम पे आपकी पढ़ाई स्टार्ट हो सके। बाय बाय, जय हिंद।